आप लोग अगर C S C V L E हो, कॉमन सर्विस संचालक हो, तो आप लोग बड़ी आसानी से axis Bank का अकाउंट खोल सकते हो। आपको BC बनने की कोई ज़रूरत नहीं, आप BF पोर्टल से ही axis Bank का अकाउंट खोल सकते हो। तो कैसे खोल सकते हो इस Video में आप लोग जान सकेंगे। अगर मेरे चैनल पे आप लोग पहली बार आए हो तो मेरा चैनल है HT SOLUTIONS, इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं कैसे axis Bank का अकाउंट खोलते हैं अपना CSC portal से। पहले आपको कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है, उसके बाद आपका CSC लॉगिन कर लेना है। CSC ID password डाल के लॉगिन कर लेना है। लॉगिन कर रहा हूँ मैं, देखिए लोडिंग ले रहे हैं। ये देखिए CSC का डैशबोर्ड खुल गया मेरा। तो उसके बाद इस सर्च बॉक्स में आपको लोन टाइप कर लेना है। लोन टाइप करके इंटर कर देना है कीबोर्ड में। उसके बाद ऐसा इंटरफेस खुल के आएगा। ये देखिए 3 नंबर वाला जो लोन बाज़ार है उसमें आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद डिजिटल सेवा कनेक्ट पे आप लोगों को क्लिक करना होगा। उसके बाद देखिए ये डैशबोर्ड खुल गया आप लोगों का। उसमें देखिए लोन, लोन सेक्शन है, तो आप लोग HDFC में लोन अप्लाई कर सकते हो। ये देखिए auto loan, business loan, CD consumer loan, commercial vehicle loan, gold loan, सभी प्रकार के लोन इसमें अवेलेबल है। तो आप लोग कोई भी लोन इसमें जाके जो लोन चाहिए आप लोगों को वहाँ जाके क्लिक करके लोन का अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद ये देखिए EMI कलेक्शन, ये Mahindra rural housing finance limited, ये EMI दे सकते हो, TVS का EMI दे सकते हो और HDFC का भी EMI यहाँ पोर्टल के द्वारा आप लोग दे सकते हो। उसके बाद इसमें देखिए axis Bank वीडियो KYC, उसके बाद HDFC। देखिए मैं एच डी axis Bank का दिखा रहा हूँ, तो axis Bank क्लिक करूँगा। उसके बाद देखिए ये फीचर्स अकाउंट का कौन सा कौन सा फीचर्स होगा और मंथली एवरेज क्या होगा, सभी ये आप लोगों को पढ़ लीजिएगा, इसमें दिखाएगा।
ठीक है, पहले देखिए verification via PAN and Aadhaar में होगा। उसके बाद fill your details, complete your video KYC video call के द्वारा और फंड योर अकाउंट। उसके बाद अकाउंट में पैसा डालना है, तो इसको मैं क्लोज कर दूंगा। अभी वीडियो कैसी कैसे अकाउंट खोलते हैं ये मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। ये पहले कस्टमर का नाम इधर फिल करना होगा। आधार कार्ड में जैसा नाम है, आधार कार्ड और पैन कार्ड एक ही नाम होना चाहिए। और आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर है वो भी आपके साथ में होना चाहिए, कस्टमर के साथ। नाम के बाद ये पैन कार्ड, कस्टमर के PAN card number PAN card में देख के फिल कीजिएगा। उसके बाद आधार, कस्टमर का आधार में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उसी मोबाइल नंबर को इधर देना होगा, दूसरा मोबाइल नंबर देने से नहीं होगा, इसमें आधार वाला मोबाइल नंबर देना होगा। उसके बाद अकाउंट का वेरिएंट कौन सा account, savings account, current account, salary account, तो मैं सेविंग्स सेलेक्ट करके दिखाऊंगा आप लोगों को। ये देखिए, please provide your Aadhaar mobile number, उसमें आधार मोबाइल नंबर डालना होगा। उसके बाद सबमिट, सबमिट करने के बाद ये देखिए प्रीव्यू दिखा रहा है, ठीक से ठीक है कि नहीं। उसके बाद कंफर्म कर दीजिएगा। उसके बाद कस्टमर का रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी इधर को डालना होगा। ओटीपी डालने के बाद सबमिट कर दीजिएगा। सबमिट करने के बाद ये देखिए कैसे अकाउंट खुलेगा, ये प्रोसेस, सारा प्रोसेस इधर दिखा रहा है, आप लोग देख सकते हो। फर्स्ट में कैसे होगा, उसके बाद सेकंड स्टेप क्या होगा, थर्ड स्टेप क्या होगा, फोर्थ स्टेप क्या होगा। उसके बाद आपका वर्चुअल डेबिट कार्ड शो करेगा, पोर्टल में ही वर्चुअल डेबिट कार्ड शो करेगा। उसके बाद by post physical debit card, passbook और चेकबुक बाई पोस्ट आपके घर तक आएगा। ये तो मैंने देखे आप दिखाया बीएफ पोर्टल से कैसे अकाउंट खोलते हैं कस्टमर का। सेम चीज़ मैं axis Bank का बीसी लॉगिन करके आप लोगों को दिखाऊंगा, सेम चीज़ ही आएगा। तो आप लोग axis Bank का बीसी बनने की ज़रूरत नहीं है, आप उसी बीएफ पोर्टल से आप लोग एचडीएफसी का भी अकाउंट खोल सकते हो, axis Bank का अकाउंट भी खोल सकते हो। अभी मैं दिखाऊंगा आप लोगों को कैसे axis Bank का जो मतलब बीसी पोर्टल है उसमें जाके लॉगिन करके आप लोगों को दिखाऊंगा। सेम ऐसा चीज़ ही दिखाएगा वहाँ पे भी। तो चलिए कैसे axis Bank का बीसी खोल के देखते हैं हम लोग कैसे अकाउंट खोलते हैं। मैंने एक दूसरा ब्राउज़र खोल के ये U R L, U R L में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। axis Bank का जो बी सी यू आर एल है इसमें क्लिक करने के बाद इसमें एज एन आईडी मांग रहा है। इसमें आप लोगों का CSC आईडी ही होगा जिसका जिसका axis Bank का बीसी बना हुआ है। उसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना होगा।
सेंड ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपका जो डिवाइस लगा हुआ है और रजिस्टर जो मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा। ओटीपी डालने के बाद वेरीफाई पे क्लिक करना होगा। उसके बाद as an Aadhaar number, as an का जो आधार नंबर है, मतलब वीएलई का जो आधार नंबर है उसको इधर डालना होगा। डालने के बाद फिंगर स्कैन या फिर आयरिस स्कैन से भी कर सकते हो, ऑथेंटिकेट करके बॉक्स में क्लिक करके कैप्चर पे क्लिक करना होगा। उसके बाद लाइट जलने के बाद फिंगर पे अंगूठा लगाने के बाद ऐसा डैशबोर्ड खुल के आएगा आप लोगों के पास। उसके बाद ये देखिए आधार, आधार सर्विसेज जो लिखा हुआ है उसमें जाके अकाउंट का डिटेल्स फिल करना होगा। तो मैं वहाँ क्लिक करके आप लोगों को दिखाऊंगा आधार सर्विसेज पे। ये लोन सर्विस हो गया, ये आधार सर्विस हो गया। ये देखिए accountopening video KYC, इसमें मैं क्लिक कर देता हूँ। सेम वैसा ही चीज़ यहाँ पे भी आ गया। तो इसमें पहले ये देखिए कस्टमर का नेम डालना होगा, उसके बाद कस्टमर का पैन कार्ड डालना होगा। मैं डाल रहा हूँ कस्टमर का पैन कार्ड नंबर। उसके बाद इसमें देखिए please provide registered mobile number, मतलब Aadhaar registered mobile number. Aadhaar में जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसी मोबाइल नंबर को इधर डालना होगा। दूसरा मोबाइल देने, मोबाइल नंबर देने से नहीं होगा आपका। तो इसमें आधार का, आधार कार्ड में जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसी मोबाइल नंबर को इधर डालना होगा। ये मैं डाल रहा हूँ आधार वाला मोबाइल नंबर। सेम देखिए वैसे ही चीज़ आ रहा है जो BF पोर्टल से मैंने आप लोगों को दिखाया। सेम axis Bank का BC पोर्टल में भी सेम आ रहा है। सेविंग सेलेक्ट कर दिया, उसके बाद सबमिट कर दिया। सबमिट नहीं हुआ, फिर से एक बार सबमिट कर दिया मैंने। उसके बाद ये देखिए कंफर्म करने के लिए बोल रहे हैं, तो एक बार चेक करके आप लोग कंफर्म कर दीजिएगा। कर दिया मैंने क्लिक कंफर्म पे। उसके बाद जो मोबाइल नंबर आधार में रजिस्टर्ड है उसी मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी को फिल करने के बाद जो सबमिट बटन है, सबमिट बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद देखिए video KYC link opening has been sent to register mobile number. जो मोबाइल नंबर आपने डाला उसी मोबाइल नंबर में वीडियो केवाईसी का लिंक सेंड हो गया। तो सेम चीज़ यहाँ पे भी दिखाया, देखिए आप लोग same first step, second step में क्या होगा, थर्ड स्टेप में क्या होगा, फोर्थ स्टेप में क्या होगा और फिफ्थ स्टेप में देखिए आपका virtual ID, sorry virtual debit card आप लोगों को इधर शो कर दिया जाएगा।
उसके 10-15 दिन के बाद आपका बाई पोस्ट आपका जो किट है वो आ जाएगा। तो अभी मैं दिखाऊंगा आप लोगों को लाइव कैसे वीडियो कॉलिंग होता है, वीडियो केवाईसी वो आपको दिखाऊंगा। तो आप लोगों ने सभी चीज़ देख लिया, बीएफ पोर्टल से कैसे होता है और axis Bank का BC पोर्टल खोल के कैसे होता है। तो सेम सेम चीज़ आप लोग कर सकते हो axis Bank का BC बिना BC लेने के भी। ये देखिए कस्टमर के मोबाइल पे एक लिंक आया हुआ है वीडियो केवाईसी का, उस लिंक को आप लोगों को क्लिक कर देना है। ये देखिए मैंने क्लिक कर दिया लिंक को। आप लोग टाइम दे सकते हो, ये टाइम हो गया सेवन फोर्टी सिक्स, ये रात को मैंने क्लिक किया। उसके बाद अकाउंट सेविंग्स अकाउंट पे क्लिक कर दिया मैंने। क्लिक करने के बाद चूज़ योर सेविंग्स अकाउंट, किस टाइप का सेविंग्स अकाउंट आप लोगों को चाहिए, इजी एक्सेस, इजी एक्सेस का क्या क्या फैसिलिटी है इधर दिखाएगा आप लोगों को। नीचे और भी अकाउंट का वेरिएंट है, आप लोग आपके हिसाब से अकाउंट वेरिएंट चूज़ कर सकते हो। तो मैं इजी एक्सेस वाला ही सिलेक्ट करूँगा, फर्स्ट वाला। उसके बाद दी नोट दिखाया तो कंफर्म कर दिया। उसके बाद कस्टमर का इधर पैन कार्ड डालना होगा, तो मैं डाल रहा हूँ पैन कार्ड नंबर कस्टमर का। पैन कार्ड डालने के बाद आधार नंबर डाल रहे, डालने को बोला, आधार नंबर और वी आई डी नंबर, तो मैं आधार नंबर फिल कर दिया। उसके बाद नीचे देखिए जो मोबाइल नंबर आपने डाला है उसी मोबाइल नंबर को इधर डालना होगा। डालने के बाद बॉक्स पे क्लिक करके आप लोगों को आगे जाना होगा। पैन वैलिडेट सक्सेसफुल दिखाया, उसके बाद प्रोसीड पे क्लिक करना होगा आप लोगों को। करने के बाद आधार कॉन्सेंट वाला ये जो दिखा है ये सब आप लोग पढ़ सकते हो, पढ़ के I agree पे क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद आधार में जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसी मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी को इधर फिल करना होगा आप लोगों को। उसके बाद कंफर्म ओटीपी, कंफर्म ओटीपी पे क्लिक करने के बाद ये देखिए अवेटिंग वेरिफिकेशन स्टेटस दिखा रहा है आप लोगों को, ऐसे ही जाएगा वेरिफिकेशन स्टेटस। ये देखिए वेरिफिकेशन हो गया। उसके बाद और एक मैसेज आएगा शायद।
ये देखिए और एक मैसेज आ गया ओटीपी, तो फिर से एक ओटीपी इधर डालना होगा। डालने के बाद डन कर दीजिएगा। डन करने के बाद ये देखिए OTP verification was successful. Same एक ही चीज़ दो बार दिखाया, शायद नेटवर्क की वजह से। उसके बाद ये देखिए setup your profile, sorry setup your account दिखा रहा है। तो पर्सनल इंफॉर्मेशन, फैमिली इंफॉर्मेशन, ये देखिए आधार कार्ड में जैसा फ़ोटो है वही फ़ोटो इधर आ जाएगा। उसके बाद इधर ईमेल आईडी डालने के लिए बोल रहा है, मैरिड अनमेरिड। उसके बाद एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कस्टमर के हिसाब से आप लोग डाल दीजिएगा इधर। उसके बाद किस कैटेगरी का है ऑक्यूपेशन वो डाल दीजिएगा। किस चीज़ से इनकम आता है, इनकम भी डालना होगा आप लोगों को। मैंने डाल दिया। उसके बाद इनकम क्या है, agriculture income, business income, investment income, business income दे दिया। उसके बाद आ, कितना साल से वो काम कर रहे हो वो इधर डालना होगा आप लोगों को। उसके बाद एनुअल इनकम, उसके बाद सेव कर देना है। सेव करने के बाद कंफर्म करने के लिए बोल रहा है, एक बार चेक कर लीजिएगा। चेक करने के बाद फिर से कंफर्म बटन पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद देखिए पर्सनल इन्फॉर्मेशन अपडेट हो गया। उसके बाद फैमिली इन्फॉर्मेशन, फैमिली इन्फॉर्मेशन में फादर नेम पूछेगा, आप लोगों को फादर नेम इधर डालना होगा, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम। उसके बाद मदर नेम, उसके बाद मदर लास्ट नेम या फिर सर नेम। इसमें नॉमिनी, नॉमिनी दिखा रहा है, आप लोग नॉमिनी यहाँ से भी फर्स्ट टाइम ही ऐड कर सकते हो या फिर बाद में भी ऐड कर सकते हो नॉमिनी। तो मैंने लेटर सेलेक्ट कर दिया, बाद में ऐड करूँगा। उसके बाद एड्रेस दिखा रहा है आप लोगों को, Address, permanent address, present address आपका सेम है तो येस कर दीजिएगा। उसके बाद कौन सा बैंक सेलेक्ट करने के लिए बोला गया है, ब्रांच, तो मैंने सेलेक्ट कर दिया अपना नियरेस्ट ब्रांच। एड्रेस आधार का ही ऑटो फेस हो गया एड्रेस मेरा। ये देखिए रिव्यू दिखा रहा है, जो जो अभी फिलअप किया सब कुछ दिखा रहा है, सही है तो कंफर्म कर दीजिएगा। उसके बाद नीचे जो बॉक्स है इसमें आप लोग क्लिक करके स्टार्ट योर वीडियो, वीडियो के वाई सी पे क्लिक करना होगा। उसके बाद कनेक्ट टू एन एजेंट, ये आप लोगों को ऑफिस टाइम में ही करना होगा। मैं एक्चुअली ये वीडियो रात में ही बना रहा हूँ तो अभी शायद नहीं है, तो ऐसे ही घूरते ही रहेगा। ये दिन में आप लोगों को ट्राई करना है सुबह दस बजे के बाद, ठीक है। तो ऐसे ही करके आप लोगों को पूछा जाएगा। पैन कार्ड हाथ में रखिएगा, एक ब्लैंक कागज़ और एक पेन हाथ में रखिएगा, साथ में आधार कार्ड। वो एजेंट जो जो पूछेगा आप लोगों को सही सही जगह जवाब देना है। उसके बाद आपका वीडियो के वाई सी कंप्लीट होने के बाद वर्चुअल डेबिट कार्ड आप लोगों को लाइव उधर शो कर दिया जाएगा मोबाइल में ही, और उसके दस पंद्रह दिन के बाद आपके बाई पोस्ट किट आएगा। तो कैसा लगा मेरा ये वीडियो? अगर वीडियो को अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा।